दोस्तों, artificial intelligence आज के टाइम का बज़वर्ड बन गया है। आए दिन आप कुछ ना कुछ नए नए artificial intelligence के tools के बारे में सुनते रहते होंगे। काफ़ी सारे फोरम में डिस्कशन होता रहता है कि artificial intelligence के आने के वजह से लोगों की जॉब जो है खतरे में पड़ गई है, बहुत सारे लोग शायद बेकार हो जाएंगे। काफ़ी सारे अलग अलग तरह के डिस्कशंस वगैरह होते रहते हैं। लेकिन दोस्तों, पर्सनली मेरा मानना है कि ai tools यानी कि artificial intelligence टूल के आने के वजह से किसी की जॉब खतरे में जाने वाली नहीं है, बल्कि ये हमारी productivity, हमारी एफिशिएंसी को बेटर करने वाला है, बशर्ते अगर हम जान पाएँ कि कैसे हम इसका इस्तेमाल करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर इसको हम अगर कुछ साल पहले से कंपैरिजन करें, जब कंप्यूटर नया-नया आया हुआ था, तो शायद उस समय भी ऐसी ही कुछ बात हो रही थी कि कंप्यूटर आ गया है तो बहुत सारे लोग जो हैं उनकी नौकरी चली जाएगी। तो क्या ऐसा हुआ? अगर हमने टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया तो हम बाई खाता से निकल के हम कंप्यूटर को इस्तेमाल किए और अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाए। उसी तरीके से आज के जो ai tool हैं, अगर हम उसको प्रॉपरली अगर इस्तेमाल कर पाएँ तो हमारी एफिशिएंसी बढ़ेगी, हमारे बिजनेस के प्रॉस्पेक्ट्स बढ़ते हैं। chat gpt के आने के बाद में काफ़ी सारे लोग ai tools के बारे में बात करने लग गए हैं और हमें भी हमारे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर और व्यूअर ने आ, पूछा था कि सर आप भी कुछ वीडियो बनाइए artificial intelligence टूल के बारे में। तो दोस्तों, हम लेके आए हैं आपके लिए ये वीडियो और इस वीडियो में हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट ai tools के बारे में बताएंगे जिससे आपकी एफिशिएंसी, आपकी productivity बढ़ेगी और आप इसे एज ए बिजनेस टूल भी यूज कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, प्रोग्राम को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहला जो ai tool हम समझने वाले हैं वो है रनवे। तो दोस्तों, ये रनवे का होम पेज है। यहाँ पर आप लॉगिन करके अपने बेसिक डिटेल को भर के आप लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर रनवे में आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे artificial intelligence मैजिक tools हैं। तो पहली बार जब मैंने इसे देखा तो काफ़ी अचंभित हो गया कि इतने सारे tools ये क्या क्या काम नहीं कर सकते हैं। जैसे किसी टेक्स्ट को इमेज में कन्वर्ट करना है, बैकग्राउंड को रिमूव करना है, या किसी इमेज में से किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को रिप्लेस करना है, ये बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। तो पहला जो टूल हम ट्राई करने वाले हैं वो है फ्रेम इंटरपोलेशन। तो देखते हैं कैसे ये फ्रेम का इंटरपोलेशन करता है और इसके लिए हमें दो इमेज चाहिए होगा। हम यहाँ से लेट से मैं ये इमेज को एक सिलेक्ट कर लेता हूँ और दूसरा इस इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसको भी ड्रा कर लेते हैं। तो दोनों सेम ही इमेज हो गया है। मैं इसको एक हटा देता हूँ और इसको ले लेता हूँ। तो दो इमेज आ गए, ठीक है ना। अब इसको हम क्या करते हैं, हम डाल लेते हैं जनरेट में। क्लिप ड्यूरेशन आपको कुछ अगर डालना है तो आप डाल सकते हैं कि कितना देर के लिए करना है। लेट से इसको इंटरपोलेशन होने में चार सेकंड का टाइम हम दे रहे हैं, ठीक है। और हम डाल देते हैं जनरेट। तो ये पहले फ्रेम से दूसरे फ्रेम में कैसे इंटरपोलेशन करता है इसको हम देखते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों हम कैसे ये इंटरपोलेशन कर रहा है, यानी कि एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम में ये इंटरपोलेशन कर रहा है चार सेकंड में, जो कि हमने टाइम फ्रेम दिया हुआ था। तो है ना मैजिक टूल। आइए किसी दूसरे फीचर को ट्राई करते हैं। तो दोस्तों इसमें एक और इंपॉर्टेंट फीचर है इरेज एंड रिप्लेस। आइए इसको सिलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम क्या इरेज कर सकते हैं और कैसे रिप्लेस कर सकते हैं। लेट्स से मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया और ये हमारा इमेज अब सिलेक्ट हो गया। मुझे इसको रिप्लेस करना है। ये जो इमेज है यानी कि जो फ्लावर है इसको मुझे रिप्लेस करना है। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, और इसको मैं डालता हूँ रिप्लेस विथ मैरीगोल्ड फ्लावर और मैं जनरेट कर देता हूँ। अभी थोड़ा टाइम लेगा इसको ठीक करने में और देखते हैं क्या करता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो फ्लावर था, फ्लावर को मैजिकली रिप्लेस करके एक मैरीगोल्ड फ्लावर को यहाँ पर ले आया है, है ना मैजिकल टूल। तो दोस्तों इसमें जो ओरिजिनल फ्लावर था वो था चाइनीज लैंटर्न और उसको रिप्लेस करके इसने मैरीगोल्ड में कन्वर्ट कर दिया। और अगर आप इसे एक्सेप्ट करते हैं तो उसके बाद में आप इसको सेव भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें ढेरों फीचर्स हैं। फेसेस को आप ब्लर कर सकते हैं, ऑडियो ठीक कर सकते हैं, साइलेंस को रिमूव कर सकते हैं। काफ़ी बार हम लोग जब रिकॉर्डिंग करते हैं तो बीच में थोड़ा सा साइलेंस रहता है, जब हम पॉज वगैरह लेते हैं तो आप अगर उनको हटाना चाहते हैं तो उसको भी हटा सकते हैं। वीडियो से आप ट्रांसक्रिप्ट जनरेट कर सकते हैं। चलिए इसको ट्राई करते हैं। तो दोस्तों वीडियो से ट्रांसक्रिप्ट को जनरेट करने के लिए यहाँ पर आपका जो वीडियो है वो इंग्लिश में, यानी कि उसका ऑडियो जो है इंग्लिश में होना चाहिए। तो दोस्तों हमने एक वीडियो यहाँ पर अपलोड कर लिया है और फिर हम इसमें जनरेट में क्लिक करेंगे। अब चूंकि हमने लैंग्वेज इंग्लिश सिलेक्ट किया था तो आप देख सकते हैं कि वीडियो को पूरे ब्रेक करके इसने सेक्शन वाइज जो ट्रांसक्रिप्ट है उसको लिख के आपको दे दिया है। आप चाहें तो इस फाइल को यहां पर डाउनलोड कर सकते हैं एसआरटी के फॉर्मेट में, है ना मैजिकल टूल। तो दोस्तों अगला जो हम एआई टूल ट्राई करने वाले हैं वो है D I D dot com और इस टूल की मदद से आप किसी भी टेक्स्ट को वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी सारे हमारे ओकेजन होते हैं जहां पर कि हम कुछ प्रमोशनल वीडियो बनाना चाहते हैं और कुछ लोग मतलब शर्माते हैं कि वो नहीं चाहते हैं कि मेरा फेस आए, वो चाहते हैं कोई ऐसा कोई फेस मुझे मिल जाए जहां पर मैं टेक्स्ट डाल दूं और ऑडियो ऑटोमेटिकली जनरेट हो और फाइनली मेरा वीडियो बन के आउटपुट निकल के आ जाए। तो ये टूल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आइए जरा लॉगिन करके ट्रायल करते हैं। तो दोस्तों हम पहुंच गए इसके मेन पेज में और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्रिएट वीडियो करने का ऑप्शन दिया गया है। लेट्स से हम यहाँ पर क्लिक करते हैं क्रिएट वीडियो और यहाँ पर देख सकते हैं कि वीडियो क्रिएट करने के लिए काफ़ी सारे एआई अवतार है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, आप सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए अलग-अलग यहाँ पर एआई के अवतार हैं।
आप सुटेबल जो आपको लगता है आप अवतार को सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम इसको सिलेक्ट करते हैं, थोड़ी सी इंडियन लग रही है, ठीक है ना। और ये जो है इनका नाम निर्जा है, इस एआई अवतार का नाम निर्जा है। और इसके लिए आपको कुछ टेक्स्ट डालना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर कुछ टेक्स्ट अपलोड कर दिए हैं। देखिए यहाँ पर हमने एक छोटा सा प्रमोशनल वीडियो बनाने के लिए कुछ टेक्स्ट अपलोड किए हैं और यहाँ पर बोल रहा है कि 20 वर्ड्स प्रीव्यू लिमिट एक्सीडेड, तो थोड़ा सा हम कंटेंट को कम कर देते हैं। अब चूंकि हम फ्री वर्जन में कर रहे हैं तो इसके प्राइस प्लान को आप देख सकते हैं और आप चाहें तो इसके प्रोफेशनल वर्जन्स को आप खरीद सकते हैं। प्राइस प्लान यहाँ पर आपको दिख जाएगा। ट्रायल वर्जन 0 है, इसमें आपको कुछ पॉइंट्स मिलते हैं। 5 मिनट का वीडियो आप क्रिएट कर सकते हैं। फिर लाइट वर्जन है, प्रो वर्जन है, एडवांस वर्जन है और फाइनली एंटरप्राइज वर्जन हैं। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सूटेबल प्लान को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन मिलता है कि किस लैंग्वेज में आप सिलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे लैंग्वेज दिए गए हैं, आप सूटेबल लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर इंग्लिश इंडिया सिलेक्ट किया है और अवतार का नाम हमने सिलेक्ट किया है, जो वॉइस हम लेंगे वो नीरजा का है। तो यहाँ पर देखिए दो वॉइस दिए गए हैं, नीरजा और प्रभात। तो हमने नीरजा ले लिया है, आ, मतलब लेडीज़ का वॉइस। तो एक लेडीज़ का वॉइस और एक मेल वॉइस यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है इंग्लिश इंडियन लैंग्वेज के लिए। और फाइनली आपको यहाँ पर जनरेट वीडियो में क्लिक करना है। तो दोस्तों हमारा वीडियो बन के तैयार हो गया है, आइए जरा इसको देखते हैं।
Quality Hub India is a training and consultancy organization that provides various courses related to quality management, health and safety, and environmental management systems.
तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा वीडियो बन के निकला है artificial intelligence से जनरेटेड वीडियो, जहां पर कि टेक्स्ट को वीडियो में कन्वर्ट किया गया है।
The benefits of doing a course from Quality Hub India are 1.
लिप्स के मूवमेंट, आई के मूवमेंट आप देख सकते हैं काफी हद तक नेचुरल लग रहे हैं।
Expert instruction. Quality Hub India has a team of experienced trainers and consultants who have extensive knowledge and practical experience.
अगला जो ai tool हम देखने वाले हैं दोस्तों वो है copy dot A I. तो दोस्तों कॉपी डॉट ए आई भी chat gpt की तरह आपसे चैट कर सकता है एक इंसान की तरह, और आपको आपके पूछे गए सवाल का जवाब भी दे सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं, हमने इससे पूछा था व्हाट इज फाइव एस, तो इसने आंसर लिख के हमें दे दिया है, ठीक है ना। और अगर इसको हम अगर चाहते हैं यूज करना तो हम कॉपी करके यहां से इसको डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। चलिए इसको एक जरा मैथ का सवाल पूछते हैं कि two plus two is equal to how much. मैं एंटर करता हूं, देखते हैं क्या आंसर आता है। तो देखिए आंसर इसने दे दिया two plus two is four. तो इससे आप मैथ का प्रॉब्लम भी सॉल्व कर सकते हैं। इसमें दोस्तों ढेरों टेम्पलेट्स हैं और काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। जैसे कि अगर आप ब्लॉग पोस्ट लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, ब्लॉग का इंट्रो बनाना चाहते हैं, ब्लॉग का आउटलाइन बनाना चाहते हैं, सोशल मीडिया पे कोई बायो बनाना चाहते हैं। आइए जरा इसके फीचर्स देखते हैं। तो दोस्तों टेम्पलेट सेक्शन में अगर आप जाएंगे तो आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ईमेल में जाता हूं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारे ईमेल्स के टेम्पलेट्स हैं। चलिए एक को ट्राई करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये वेलकम कंफर्मेशन ईमेल का ऑप्शन है, इसको मैं क्लिक करता हूँ, स्टार्ट न्यू प्रोजेक्ट क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन आ गया है और यहाँ पर आपको कुछ प्रॉम्प्ट दे रहा है, आपको इसको आ, भरना है ताकि ये समझ पाए कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। What are you looking to create? A welcome email. What are the main points you want to cover? जैसे कि प्रोडक्ट है, बेनिफिट्स हैं, आप इनको अगर भर लेते हैं तो ये आपको ईमेल बना के दे देगा। जैसे मैं अगर डालता हूं उसको a welcome email for a new joinee और मैं लिखता हूं Ramesh has joined X Y Z company as manager quality and we want to welcome him on board, write an email. फिलहाल इतना ही लिखते हैं और इसके बाद में फिर आपको ये ऑप्शन दे रहा है कि क्या आपका टोन रहना चाहिए, फ्रेंडली होना चाहिए, लग्जरी, रिलैक्स, प्रोफेशनल। चलिए प्रोफेशनल सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं क्रिएट करने के लिए। देखते हैं क्या बनाता है ये। तो देखिए काम पे लग गया है और इसने काम करना शुरू कर दिया है और ये आपको मेल बना के दे दिया। इसने काफ़ी सारे ऑप्शंस दिया है, आप इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि देखते हैं पहला वाला डियर नेम, यानी कि आप रमेश डाल सकते हैं यहाँ पे। We are delighted to announce that Ramesh has joined XYZ company as manager quality. He comes to us with a wealth of experience. काफ़ी प्रोफेशनल ईमेल बनाया है, आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा वाला देख सकते हैं, ये भी अच्छा है। और अगर आपको लगता है कि सपोज ले लेते हैं ये वाला, ये वाला अच्छा है लेकिन मुझे इससे मिलता जुलता कुछ और ऑप्शन चाहिए, तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन भी दिया गया है मोर लाइक दिस। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो वो इससे मिलता जुलता कुछ और भी आपको ईमेल बना के दे देगा। देखिए हमने उसको सिलेक्ट किया तो उसी से मिलता जुलता इसने काफ़ी सारे और भी ऑप्शंस बना के आपको दे दिए। तो आप इसमें से मनचाहा ईमेल सिलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि आपको काम करने की जरूरत नहीं, आपके एचआर डिपार्टमेंट में काम करने की जरूरत नहीं है। अगर सूटेबल प्रॉम्प्ट दे दिया गया इसको तो ये जो एआई टूल है ये आपके लिए काम करेगा और आपके लिए ईमेल बना के दे देगा। तो दोस्तों अगला टूल जो है वो है कॉपी मंकी डॉट ए आई। ये आपके अमेजन में प्रोडक्ट लिस्टिंग के एक्टिविटीज को काफ़ी ऑप्टिमाइज कर देता है। यहाँ पर हमने एक ट्रायल किया था हमारे Six Sigma black belt online course के लिए और आप देख सकते हैं कि इसने आ, बुलेट पॉइंट्स में काफ़ी सारे कंटेंट्स हमारे लिए जनरेट कर दिए हैं। हमने प्रॉम्प्ट दिया था इसको, तो देखिए काफ़ी सारे कंटेंट इसने जनरेट कर दिए इंक्लूडिंग डिस्क्रिप्शन। तो कीवर्ड्स भी आपको सजेस्ट करता है, आप कीवर्ड्स को, सुटेबल कीवर्ड्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जिससे कि आप अपने प्रोडक्ट को लिस्टिंग करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर हमने ट्रायल किया था ऑनलाइन कोर्स का। आप अपने जो दूसरे तरह के प्रोडक्ट होते हैं, अगर आप अमेजन में डील करते हैं, अमेजन में अपने प्रोडक्ट को, जो भी फिजिकल प्रोडक्ट्स है अगर आप उसको लिस्ट करना चाहते हैं तो ये ऑटोमेटिकली उसका डिस्क्रिप्शन, उसके काफ़ी कंटेंट्स को वो क्रिएट कर देगा। चलिए जरा ट्राई करते हैं। यहाँ पर हमारे पास में ऑप्शन है डिस्क्रिप्शन का, तो प्रोडक्ट का टाइटल लेट से हम डाल देते हैं शैम्पू फॉर किड्स एक डाल लेते हैं और नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने कुछ प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, ओल्ड डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पर हम इसको जनरेट करने के लिए बोलते हैं। तो देखते हैं क्या जनरेट करके देता है। देखिए लिख रहा है generation is in process, please wait. तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर इसने हमें डिस्क्रिप्शन बना के दे दिया है, introducing the ultimate shampoo for kids, lotus hair shampoo वगैरह वगैरह वगैरह। तो इस तरीके से आप काफ़ी अच्छा प्रोफेशनल तरीके का डिस्क्रिप्शन बना सकते हैं। यानी कि ये जो पुराना डिस्क्रिप्शन था आपका और आपने जो प्रोडक्ट का टाइटल दिया है, इसको इस्तेमाल करके एआई टूल ने एक अच्छा प्रोफेशनल डिस्क्रिप्शन बना दिया है। यहाँ पर देखिए थम्स अप और थम्स डाउन का ऑप्शन होता है, ये काफ़ी सारे एआई टूल में होते हैं। अगर आप थम्स अप करते हैं तो ये इसको याद रखता है, यानी कि ये आपके रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है। तो फ्यूचर में अगर आप कुछ और प्रॉम्प्ट देते हैं तो उसी से आ, वो इनपुट लेते हुए वो आपको अगला रिजल्ट भी देगा। दोस्तों अगला जो एआई टूल हम ट्राई करने वाले हैं वो है वीडियो डॉट ए आई। तो दोस्तों ये जो है काफ़ी अच्छा टूल है। अगर आप किसी बड़े वीडियो को इस्तेमाल करके आप उससे शॉर्ट वीडियो, यानी कि अगर आप यूट्यूब के लिए शॉर्ट बना रहे हैं या इंस्टाग्राम के लिए आप रील बना रहे हैं, यानी कि आप किसी बड़े वीडियो में से अगर आप छोटे-छोटे पोर्शन को क्लिप करके कट करके अगर आप उससे शॉर्ट्स वगैरह बनाना चाहते हैं तो इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको ट्रायल करने के लिए हमने एक वीडियो हमारे यूट्यूब वीडियो को हमने यहाँ पर अपलोड किया है और जब हमने इसको प्रॉम्प्ट दिया क्लिप्स बनाने के लिए तो देखिए इसने काफ़ी सारे छोटे-छोटे क्लिप्स बना दिए हैं। यानी कि यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 क्लिप्स बना दिए हैं, जबकि वीडियो जो था टोटल करीबन ऐसे ही 7-8 मिनट का था। तो आप चाहें तो क्लिक करके देख सकते हैं कि किस तरीके से बन रहा है। आपको अगर पसंद आता है तो इसका आप देख के आप इसको डाउनलोड भी डायरेक्टली कर सकते हैं।
चाहिए। यानी कि जो भी आपके प्रोसेस हैं, फॉर एग्जांपल आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, आप इंस्पेक्शन कर रहे हैं, आप परचेजिंग कर रहे हैं, आप ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं,
यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि जो वीडियो है इसके ऊपर में ही फेस के ऊपर में लेटर्स वगैरह आ रहा है। वैसे इसमें टेम्पलेट्स का ऑप्शन भी है, यहाँ पर टेम्पलेट्स आप देख सकते हैं, स्क्वायर का ऑप्शन है, ये रील वाला ऑप्शन है और यहाँ पर ये लैंडस्केप का ऑप्शन है। तो आप जिस तरह का टेम्पलेट चाहें तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली आपका जो वीडियो है चलता रहेगा।
चाहिए। यानी कि जो भी आपके प्रोसेस हैं, फॉर एग्जांपल आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, आप इंस्पेक्शन कर रहे हैं, आप परचेजिंग कर रहे हैं, आप ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं, जितने भी फंक्शंस और प्रोसेसेस आपकी कंपनी में हैं, सब में लगातार सुधार होना चाहिए, कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट होना चाहिए।
तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वाला ज़्यादा सूटेबल हो रहा है क्योंकि चेहरा यहाँ पर साइड में आ रहा है और जो टेक्स्ट है वो नीचे में लिखा हुआ आ रहा है और हेडिंग ऊपर में आ रही है, तो ये अच्छा लग रहा है।
फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं।
तो इस तरीके से आप चाहें तो अलग-अलग टेम्पलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़े वीडियो को शॉर्ट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगला जो एआई टूल है दोस्तों वो है साउंड ड्रॉ डॉट आई ओ। तो दोस्तों इसके माध्यम से आप रॉयल्टी फ्री म्यूजिक, अपना खुद का म्यूजिक आप जनरेट कर सकते हैं और उसे अपने वीडियो या किसी और पर्पस के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला जो एआई टूल है दोस्तों, ये आपको टेक्स्ट से, अगेन टेक्स्ट से आपको वीडियो कन्वर्ट करने में आपको ये हेल्प करेगा और इसका नाम है सिंथेसिया। नेक्स्ट जो एआई टूल है दोस्तों, ये है ऑटर। तो दोस्तों हमारे प्रोफेशनल लाइफ में हम बहुत सारे मीटिंग वगैरह करते रहते हैं, यूजुअली जूम पे या काफ़ी सारे आजकल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पर कि हम मीटिंग वगैरह करते रहते हैं। तो मीटिंग के दौरान में मिनट्स ऑफ मीटिंग बनाना, ये पॉइंट्स को नोट करना कि किसने क्या बोला हुआ है, ताकि बाद में हम उस पर फॉलोअप कर पाएँ और एक्शन ले पाएँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इसे मैनुअली करना काफ़ी कम्बरसम होता है, तो उसके लिए ये जो एआई टूल है काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो आप जस्ट इसको इंटीग्रेट कर दें अपने जूम मीटिंग के साथ में और ये आपके सारे मीटिंग के कंटेंट को ट्रांसक्रिप्ट के तौर पर दे देगा। यानी कि एक्स ने ये बोला, वाई ने ये बोला, जेड ने ये बोला, सारे कुछ लिखित रूप में आपको मिल जाएगा, जिसे कि बाद में आप रिव्यू कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, एक्शन प्लान बना सकते हैं। तो दोस्तों अगला जो हम एआई टूल जानने वाले हैं वो है रिस्टोर फोटोज डॉट आई ओ। तो दोस्तों अक्सर हमारे पास में ऐसे कोई पुराने फ़ोटो होते हैं जो काफ़ी ब्लर से होते हैं। हो सकता है कि आपकी फैमिली कोई पुरानी मेमोरी हो, यानी कि आपके दादा दादी की कोई फ़ोटो हो या आपकी फ़ोटो हो किसी पुराने फ्रेंड के साथ में, और आपके पास में उस समय बहुत अच्छा कैमरा नहीं हुआ करता था, ठीक है। तो फोटो आपका इस तरह से अगर ब्लर आया हुआ है तो आप इस एआई टूल का इस्तेमाल करके उसको बेहतर बना सकते हैं। तो आइए ज़रा ट्राई करके देखते हैं। सो हम यहाँ पर जाएंगे रिस्टोर योर फोटो और साइन इन कर लेंगे गूगल से। अब हमारे पास में यहाँ पर इमेज अपलोड करने के लिए प्रॉम्प्ट आ रहा है, तो हम इमेज अपलोड कर लेते हैं जिसको कि हम रिस्टोर करना चाह रहे हैं। तो दोस्तों फिलहाल में हमें एक डमी, हमारा एक थंबनेल है, हम उसको अपलोड करके ट्राई करके देखते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा इमेज जो है यहाँ पर अपलोड हो गया है और इसने अपना काम कर लिया है। और कंपैरिजन आप देख सकते हैं, ये ओरिजिनल वाला है, पुराना वाला है और ये रिस्टोर्ड फोटो है। इसमें वैसे कंपैरिजन का भी ऑप्शन रहता है। ये जो कंपैरिजन आप देख रहे हैं साइड बाय साइड है, यानी कि ओरिजिनल को आप रिस्टोर्ड के साथ में आप कंपैरिजन करके आप चेक कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर देखिए कंपैरिजन करने का ऑप्शन भी आ रहा है क्लिक का। अगर आप इसे क्लिक करते हैं तो आप इस तरीके से स्लाइड करके ऊपर नीचे भी देख सकते हैं पुराने वाले में और नए वाले में क्या डिफरेंस है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टूल है दोस्तों, इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट एआई टूल के बारे में पता चला होगा। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि हमें किसी पर्टिकुलर एआई टूल पर कुछ डिटेल वीडियो बनाने हैं या आप किसी एआई टूल के बारे में जानते हैं जो कि आप चाहते हैं कि हम उस पर एक वीडियो बनाएं, तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और वीडियो कैसा लगा दोस्तों इसके बारे में भी आप अवश्य अपना कमेंट लिखें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें ताकि उनको भी इस इंपॉर्टेंट एआई टूल के बारे में पता चले। तो हमारे साथ बने रहने के दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।